नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा OTT Platforms vs Theaters के बारे में। रिसेंटली इनके बीच में एक खींचतान चल रही है मूवी रिलीजेस को लेकर, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स बताऊंगा कि दोनों इंडस्ट्री कहां तक ग्रो कर रही हैं, क्या इनके फाइनेंशियल फिगर्स हैं और हम ये देखेंगे कि भविष्य में entertainment consumption का क्या रूपरेखा रहेगी और ना केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे और इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ अवेलेबल होंगे। अगर आप एक सिंसियर स्टूडेंट हैं जो अपना भविष्य संवारना चाहते हैं तो आप OTT Platforms की बजाय StudyIQ app download कीजिए और वहां पर हमारे कोर्सेज को अवेल कीजिए। IAS exam के लिए हमारा स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। A smart course is much more than a normal video lecture. तो गूगल प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स को आप ईएमआई पर भी अवेल कर सकते हैं। कुछ ही दिन पहले गुलाबो सिताबो नाम की एक फिल्म है जिसमें अमिताभ बच्चन और आयुष्मान खुराना जैसे स्टार्स हैं। इसके प्रोड्यूसर ने यह अनाउंस किया कि जो फिल्म है वो डायरेक्टली amazon prime वीडियो पर रिलीज करी जाएगी 12 जून को, यानी कि ये थिएटर में रिलीज नहीं होगी। तो ये फिल्म बनकर तैयार थी और इन्होंने थिएटर्स के ओपन होने का, खुलने का वेट नहीं किया। तो जैसे ही ये न्यूज़ आई तो उसके बाद आइनॉक्स, जो कि एक बहुत बड़ी मल्टीप्लेक्स चेन है इंडिया के अंदर, उसने एक लंबा चौड़ा, अ, प्रेस रिलीज जारी किया ये कहकर फिल्म प्रोड्यूसर्स के नाम पर कि आप इस तरह से नहीं कर सकते हैं। एक एस्टैब्लिश्ड ट्रेंड है, पैटर्न है कि हमेशा फिल्म पहले थिएटर में रिलीज होती है, उसके एक या दो महीने बाद वो टीवी और OTT Platforms पर रिलीज करी जाती है। तो इस स्टेप को स्किप नहीं किया जा सकता। कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के कारण वैसे ही हम थिएटर्स बहुत ज़्यादा नुकसान उठा रहे हैं, ऐसे में अगर आप मूवी डायरेक्टली रिलीज करते हैं तो that is a big deal for us. तो ये, अ, जो चिट्ठी थी इसके कारण ये पूरा मामला न्यूज़ में आया था और अब ऐसी खबरें भी आ रही है कि amazon prime ने ही सिर्फ एक प्लेटफॉर्म ने 7 बड़ी फिल्मों को डायरेक्टली प्रोड्यूसर से खरीद लिया है और ये 7 फिल्में आने वाले कुछ समय में प्लेटफॉर्म पर रिलीज होंगी, जिनमें से एक, अ, अक्षय कुमार की मूवी भी है, अ, लक्ष्मी बॉम्ब। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि जो बड़े फिल्म स्टार्स हैं उनकी फिल्म्स भी अब डायरेक्टली OTT पर रिलीज हो रही हैं। पहले भी फिल्में होती थी OTT पर डायरेक्टली रिलीज, लेकिन वो जनरली आर्ट फिल्म्स या फिर जो छोटे बजट की फिल्में वही हुआ करती थी। लेकिन कोविड नाइनटीन ने सब कुछ बदल कर रख दिया है और अब प्रोड्यूसर्स, एग्जिबिटर्स के बीच में एक टग ऑफ वॉर सा चल रहा है इस मूवी रिलीज को लेकर। तो ये वो आइनॉक्स का स्टेटमेंट है, आप पॉज करके इसे पढ़ सकते हैं, काफी इंटरेस्टिंग है। इस चिट्ठी में आइनॉक्स ने उन प्रोड्यूसर्स को बढ़िया से खरी खोटी सुनाई है और ये ट्रेंड केवल हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में ही नहीं बल्कि रीजनल सिनेमा जैसे कि तमिल और मलयालम फिल्म्स में भी देखा जा रहा है। तो तमिल फिल्म इंडस्ट्री में भी दो बड़ी फिल्में हैं जो अनाउंस हो चुकी हैं कि अब डायरेक्टली amazon prime पर रिलीज होंगी और इसको लेकर भी जो तमिलनाडु के थिएटर ओनर्स हैं, सिनेमा मालिक हैं, उन्होंने धमकियां देनी शुरू कर दी है फिल्म स्टार्स को कि आपकी आने वाली फिल्में हम रिलीज नहीं करेंगे। तो एक टसल वहां पर भी चल रहा है। मलयालम मूवीज को लेकर भी इस तरह की बातें सामने आ रही हैं क्योंकि अब कई content creators directly OTT route अपना रहे हैं।
अब भारत में OTT Platforms कोई नया ट्रेंड नहीं है। पिछले तीन चार सालों से OTT Platforms पर कई बड़े बड़े फिल्म स्टार्स एक्ट कर चुके हैं, वेब सीरीज आ चुकी है उनकी। भारत में इस वक्त major OTT video streaming platforms हैं netflix, Prime Video by Amazon, Eros Now, Zee five, Disney plus, hotstar, MX Player, Sony Liv, Yupp TV, Voot, जिसमें कि netflix, अमेजॉन और डिज्नी ये सभी यूएस कंपनीज हैं। बाकी ज़्यादातर जो हैं वो इंडियन कंपनीज हैं as far as I know. Yupp TV का मुझे भी मालूम नहीं ये कहाँ का है, बाकी सभी इंडियन प्लेटफॉर्म्स हैं, जिसमें जो मेजर हैं एक ऑल्ट बालाजी और इसमें ऐड कर दो, ऑल्ट बालाजी, इरोस, जी फाइव और hotstar, ये सबसे बड़े प्लेटफॉर्म्स माने जाते हैं। अब इन सभी प्लेटफॉर्म्स की जो यूजेज है, जो ग्रोथ है, वो लॉकडाउन के दौरान जबरदस्त रही है। अब netflix और अमेजॉन कभी भी अपने नंबर्स पब्लिक नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी कई सर्वे होते रहते हैं मार्केट में जो यूजेज को देखते हैं एट द यूजर लेवल। तो जैसे नीलसन स्मार्टफोन पैनल रिपोर्ट आई थी, उसने ये बताया, वो वीक वाइज कंपेयर करते हैं, तो अप्रैल के ही एक वीक में उन्होंने ये देखा कि 20% और 23% ग्रोथ थी मेट्रो और नॉन मेट्रो सिटीज में। और वीडियो ऑन डिमांड, इसे वीओडी भी कहते हैं, इसका एवरेज हो चुका है चार घंटे पर वीक। और बढ़ते यूजेज के कारण एडवर्टाइजर्स भी इन प्लेटफॉर्म्स की तरफ तेजी से आए हैं। तो अप्रैल के महीने में एड्स डबल हो चुके हैं इन सभी प्लेटफॉर्म पे। तो यहाँ पर भी एक सर्वे किया गया था, उसमें ये पता चला कि मार्च महीने में 16,000 एड इंसर्शंस थे और अप्रैल में ये 33,000 हो गए। और इसमें netflix और अमेजॉन शामिल नहीं है क्योंकि इन प्लेटफॉर्म पर एड्स नहीं आते हैं, क्योंकि इनके जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस हैं वो ऑलरेडी थोड़े हाई हैं, तो बाकी जो कई फ्री प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें एड ज़्यादा देखे जाते हैं। OTT Platforms की पॉपुलैरिटी भारत में बढ़ती क्यों जा रही है, इसके पीछे कई रीजंस हैं। सबसे पहली चीज़ है, यहाँ पर बहुत सारी चॉइस और डाइवर्सिटी होती है कंटेंट में। फिल्म में क्या होता है, जैसे आप सोचो कि आज शनिवार है, अगर मैं सोचूं कि मुझे थिएटर में जाके मूवी देखने का आज मेरा मन कर रहा है, तो मैं वो लिमिटेड दो या तीन फिल्में जो रिलीज हुई है फ्राइडे को वही देख सकता हूँ, उसके अलावा मेरे पास कोई चॉइस नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि मेरे पास हजारों फिल्मों की चॉइस होगी, तो जो मूवी चाहे मेरे पसंद की एक्शन मूवी, रोमांस मूवी, जो भी मैं देखना चाहूँ मैं उस प्लेटफॉर्म पर देख सकता हूँ। दूसरा कारण यह है कि भारत में जब भी कोई बड़े बजट की फिल्म रिलीज होती है, जो कि अमूमन महीने में एक फिल्म तो ऐसी होती ही है, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ, 2015 में एक फिल्म आई थी बजरंगी भाईजान, ईद के दिन। तो सलमान खान की ये जो फिल्म है ये बड़े बजट की फिल्म थी, इसमें एक्शन सीक्वेंसेस थे, गाने थे, लेकिन उसके साथ अगर कोई और फिल्म रिलीज होती है तो पहली बात तो उसे कोई थिएटर स्क्रीन्स नहीं मिलने वाली हैं। तो जैसे बजरंगी भाईजान के एक हफ्ते बाद रिलीज हुई थी मसान, तो मोस्टली सारे थिएटर मल्टीप्लेक्सेस बजरंगी भाईजान के ही शो चलाएंगे, मसान को बहुत ही कम शो मिले थे, तो इसीलिए मसान कोई हिट फिल्म नहीं गई थी। हालांकि बाद में उसे बहुत अप्रिशिएट किया गया, कई सारे अवार्ड भी उसे मिले, लेकिन 2015 में सबसे ज्यादा पैसा किसने कमाया? बजरंगी भाईजान ने। तो अब 2020 में अगर मसान जैसी कोई फिल्म आएगी तो वो 100% OTT प्लेटफॉर्म पर ही जाएगी और वहीं पे उसको ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलेगा, वहीं पर वो लोगों में ज़्यादा उसकी चर्चा होगी। और ऐसा नहीं है कि बजरंगी भाईजान OTT पे अवेलेबल नहीं है, आज आपको ये फिल्म भी अमेजॉन या कहीं ना कहीं मिली जाएगी। तो इन प्लेटफॉर्म्स पर मेन स्ट्रीम और आर्ट हाउस टाइप की फिल्में दोनों ही अवेलेबल हैं, तो जनता के पास ज़्यादा वैरायटी है देखने के लिए।
इन प्लेटफॉर्म के फाइनेंशियल्स को भी एक बार देख लेते हैं। प्राइस वाटर हाउस कूपर्स ने एक रिपोर्ट जारी करी थी global entertainment and media outlook 2019 to 23। इस रिपोर्ट के अनुसार OTT सर्विसेज का भारत में जो मार्केट था वो 4,464 करोड़ यानी कि लगभग साढ़े चार हजार करोड़ रुपए के आसपास था 2018 में, जो 2023 तक ऑलमोस्ट 12,000 करोड़ रुपीस को टच कर लेगा। और आपको एक आइडिया दे देता हूं मैं कि पिछले साल इंडियन फिल्म थिएटर्स में जो रिलीज हुई थी उसमें टोटल ग्रॉस था साढ़े ग्यारह हजार करोड़ रुपीस। इसमें बॉलीवुड, रीजनल सिनेमा सब कुछ शामिल है। तो जो रेवेन्यू 2019 में फिल्म थिएटर्स को मिला था उतना ही पैसा OTT Platforms आज से तीन साल बाद लाने लग जाएंगे। तो आप समझ ही सकते हैं कि ये कितना बड़ा ग्रोथ रेट है और कितनी बड़ी इंडस्ट्री ये बन चुकी है। इस फाइनेंशियल ग्रोथ के पीछे दो बहुत बड़े रीजन हैं। पहला तो ये कि OTT Platforms कन्वीनियंस देते हैं कि जहां भी चाहो इन्हें वीडियोस को आप देख सकते हैं। तो आप चाहे ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं या फिर घर पर बैठे हैं या फिर अपने बेड पर हैं, ऑफिस में हैं, कहीं पर भी हैं, आप मूवीज़ को देख सकते हैं मोबाइल फ़ोन पर, मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर, किसी पर भी आपको देखने की सुविधा उपलब्ध है। और दूसरा ये कि जो छोटे शहर हैं, टीयर टू, टीयर थ्री सिटीज़ हैं, उनमें OTT Platforms की जो ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से हुई है, स्पेशली ड्यूरिंग द लॉकडाउन. कुछ महीने पहले तक ऐसा था कि जो मोस्टली यूजर्स होते थे वो मेट्रो शहरों से होते थे, क्योंकि इनमें netflix, अमेजॉन जैसी वेबसाइट में आपको पैसा देना पड़ता है, मंथली एक इनका सब्सक्रिप्शन चार्ज है, वो रूरल एरियाज में सभी अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन अब जैसे जैसे इंडियन प्लेटफॉर्म्स आए हैं और उन्होंने क्या स्ट्रैटेजी अपनाई है कि कई सीरीज उन्होंने फ्री रखी है या फिर कुछ एपिसोड्स फ्री हैं, तो इसके कारण इन वेब शोज का कंजम्पशन छोटे शहरों में और गाँवों में लगातार बढ़ रहा है। रिसेंटली ऑल्ट बालाजी ने ये डेटा रिलीज किया था कि उनका 80% कंटेंट स्मार्टफोन पर देखा जाता है। तो ये हम मानकर चल सकते हैं कि दूसरे प्लेयर्स के साथ भी यही स्थिति होगी कि 70 टू 80% डेटा मोबाइल फोन पर हो रहा है और भारत में स्मार्टफोन्स का जो यूज़ है वो भी बढ़ता जा रहा है तेजी से, specially in tier two and tier three cities. अब सवाल यह है कि सिनेमा या फिर थिएटर में फिल्म देखने का एक्सपीरियंस, बड़े पर्दे पर फिल्म देखने का एक्सपीरियंस, क्या इसको OTT Platforms रिप्लेस कर सकते हैं? आपकी इस पर क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पर्सनली मेरा मानना है कि मूवी थिएटर में फिल्म देखने का एक्सपीरियंस रिप्लेस नहीं किया जा सकता है, क्योंकि यहां पर कई सौ लोग बैठकर एक साथ एक ही चीज देख रहे हैं तो एक अलग इमोशनल रिस्पॉन्स आता है। और OTT Platforms पर क्या है कि पर्सनल कंजम्पशन के लिए चीजें बनाई जाती है, लगभग हर व्यक्ति मोबाइल पर या फिर कंप्यूटर पर उसे देखता है, तो वहां पर वो फीलिंग्स नहीं आ पाती। तो इसीलिए मूवी देखना अपने आप में एक अलग एक्सपीरियंस है बड़े पर्दे पर। और मैं इसको एक पर्सनल एग्जांपल के साथ आपको बताता हूँ। लॉकडाउन से पहले जो मैंने आखिरी फिल्म देखी थी बड़े पर्दे पर वो थी 1917। ये एक वर्ल्ड वॉर वन के ऊपर हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म है। अब इस फिल्म में जो विजुअल्स थे वो केवल बड़े पर्दे पर ही एंजॉय किए जा सकते थे या फिर उन्हें आप अप्रिशिएट कर पाएंगे बड़े पर्दे पर। मोबाइल फोन पर इस फिल्म को देखने का कोई मतलब नहीं है और I am very much happy कि मैं इस फिल्म को देख पाया बड़ी स्क्रीन पर। तो ऐसी कई फिल्में हैं जो केवल बड़े पर्दे पर ही रिलीज होती हैं। जैसे अभी अक्षय कुमार की भी एक फिल्म थी सूर्यवंशी या सूर्यवंशम कुछ नाम था, उसको रिलीज करने से उन्होंने पोस्टपोन कर दिया है, वो भी OTT प्लेटफॉर्म पर नहीं आ रही है क्योंकि again it is an action film.
और एक और बात है यहाँ पर फाइनेंसेस की। देखिए, भारत में कई बड़े बजट की फिल्में होती हैं जो 50-100 करोड़ में बनती हैं और फिर उनका कारोबार ही 200-300 करोड़ का होता है, तो OTT Platforms इनको इतना पैसा नहीं दे सकते हैं। तो इसीलिए आप देखेंगे कि जो ए लिस्ट स्टार्स हैं इस वक्त हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के, जैसे अक्षय कुमार हो या फिर रणवीर सिंह है, इनके फिल्म, इनकी फिल्में अभी पोस्टपोन कर दी गई है, वो थिएटर में ही आएंगी, OTT Platforms पर रिलीज नहीं होने वाली है, क्योंकि इनके लिए वो फाइनेंशियली वायबल नहीं है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, 2019 में, अ, जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है इंडिया की वो 11,500 करोड़ रुपए की थी। ये डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था, इसमें फॉरेन बॉक्स ऑफिस जुड़ा हुआ नहीं है। तो फिलहाल के लिए कई प्रोड्यूसर्स अपनी फिल्में OTT Platforms पर रिलीज कर रहे हैं क्योंकि उनके ऊपर शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल प्रेशर है। जैसे जिसकी फिल्म अप्रैल में रिलीज होने वाली थी तो उसे तो अपने खर्चे निकालने हैं, तो वो OTT Platforms पर एक तरह से डिस्ट्रेस सेलिंग कर रहा है अपने फिल्म की। तो ये डिस्ट्रेस सेलिंग शायद एक महीने या दो महीने का ट्रेंड है, बट आगे ऐसी उम्मीद करी जा रही है कि ये ट्रेंड कंटिन्यू नहीं होगा बड़ी फिल्मों के लिए। तो ऐसा माना जा रहा है कि ये दोनों मीडियम्स जो हैं, सिनेमा स्क्रीन्स और OTT Platforms, दोनों को एग्जिस्ट करेंगे। छोटी फिल्में डायरेक्टली OTT प्लेटफॉर्म पर जा सकती हैं, लेकिन बड़े बजट की फिल्में फाइनेंशियली वायबल तभी होंगी जब उन्हें थिएटर्स में रिलीज किया जाए। और ऐसे में थिएटर्स जब भी खुलते हैं, चाहे एक महीना या दो महीना बाद खुलते हैं, तो उन्हें कई प्रकार के प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, जैसे कि हेल्थ चेक पॉइंट बनाना पड़ेगा सिक्योरिटी चेक पॉइंट के साथ, बहुत ही, अ, गहन सैनिटाइजेशन करना होगा हर शो के बाद, एंटीबैक्टीरियल फिल्म्स लगानी होगी डोर हैंडल्स पर, नंबर ऑफ शोज कम हो जाएंगे, शायद 33% या 50% के साथ ही, अ, इन्हें ऑपरेट करने दिया जाएगा। स्टैगर्ड सीटिंग होगी, यानी कि हर फैमिली या हर ग्रुप के बीच में गैप दिया जाएगा। केवल डिजिटल बुकिंग सिस्टम होंगे, यानी कि जो व्यक्ति बैठ के टच करके नोट गिन के आपको टिकट देता है वो सब बंद हो जाएगा। 1 मीटर फ्लोर स्टिकर लगाए जा सकते हैं ताकि लोग सोशल डिस्टेंसिंग का, अ, पालन करें। जहां पर भी टच होता है ऐसे पॉइंट्स को लिमिट किया जाएगा। तो मोस्टली सभी जगह डिजिटल पेमेंट्स होंगे, तो चाहे पॉपकॉर्न खरीदना हो या फिर कुछ खाने पीने की वस्तु, वो सब कुछ डिजिटली पेमेंट से ही आपको मिलेगी। और जो मेन्यू होगा वो भी लिमिटेड होगा, मोस्टली पैकेज्ड फूड, यानी कि कहीं पर भी, अ, लोगों को टच करके खाना ना बनाना पड़े, इस तरह का मेन्यू अब देखने को मिलेगा। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं, it is these are few of the precautions जो लागू होंगे। और ऐसा एक न्यूज़ आर्टिकल मैंने अभी पढ़ा था कि जो फिल्म थिएटर्स का एसोसिएशन है वो, अ, प्रिकॉशंस बनाकर, एक गाइडलाइन बनाकर केंद्र सरकार को सबमिट कर रहे हैं ताकि इन्हें खुलने की अनुमति मिल जाए। जैसे ही उस पर कोई न्यूज़ आती है तो आपको पता चल ही जाएगा। तो आने वाले कुछ महीनों में बड़े पर्दे पर फिल्में देखना पॉसिबल हो पाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन जारी है। इस पैंडमिक के अंदर एक साथ भीड़ इकट्ठा करना सही बात नहीं होती है। सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना बहुत ही मुश्किल होगा क्योंकि भारत में वैसे भी ट्रेंड है कि जब सुपरस्टार्स की फिल्में रिलीज होती हैं तो बहुत सारे लोग एक साथ जाते हैं, फ्रेंड्स जाते हैं एक साथ मूवी देखने, और ऐसे में थिएटर्स के बाहर लाइन लग जाती है। तो ये ट्रेंड भारत में है और इसको कर्ब करने के लिए शायद कुछ महीने और अभी थिएटर्स चालू ना हो पाएँ।
और वैसे सिनेमा और मूवी थिएटर्स ने बहुत कुछ सर्वाइव किया है पिछले सौ सालों में। दो वर्ल्ड वॉर्स के बाद भी सिनेमा लोग जाते रहे। जब 1950 के दशक में टीवी आया था तो कई लोगों का मानना था कि अब कोई भी फिल्म थिएटर नहीं जाएगा, सब टीवी पर ही प्रोग्राम देख लेंगे। 1970 में भी ऐसी बातें कही गई जब वीसीआर आया। 1980 के दशक में भी यही बातें फिर से सामने आई जब सीडी प्लेयर्स आए। सन 2000 के बाद जब इंटरनेट और पायरेसी का बूम देखा गया तब भी कई लोग कहते थे कि थिएटर्स पूरी तरह से बंद हो जाएंगे, कोई नहीं जाएगा फिल्म देखने, लेकिन जा रहे हैं लोग। 2010 के बाद स्मार्टफोन्स बढ़े, टैब लाइक डिवाइसेस आ गए, तो कई लोग कहते थे कि अब तो हर कोई टैब पर मूवी देख लेगा। और अब OTT Platforms हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब सिनेमा इतना कुछ सर्वाइव कर चुका है तो OTT को भी सर्वाइव कर जाएगा और ये सारे मीडियम आज कोएग्जिस्ट करते हैं, तो शायद OTT प्लेटफॉर्म भी इन्हीं सब मीडियम्स में से एक बन जाएगा और ये सभी कोएग्जिस्ट करेंगे। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.